1976 में मिथुन जी की पहली मूवी आई मृगया और भाई साहब ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी दूसरी मूवी आई दो अनजाने और ये वाली मूवी सेमी हिट रही। 1977 में इनकी तीसरी मूवी आई मुक्ति और ये वाली मूवी एवरेज रही। 1978 में इनकी चौथी मूवी आई हमारा संसार और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई मेरा रक्षक और ये वाली मूवी सुपरहिट रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई फूल खिले हैं गुलशन गुलशन और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। 1979 में इनकी मूवी आई तेरे प्यार में और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई सुरक्षा और ये वाली मूवी सुपरहिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई प्रेम विवाह और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई ईमान धर्म और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई तराना और ये वाली मूवी हिट कराना। इसके बाद इनकी मूवी आई हबरी और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। 1980 में मिथुन जी की मूवी आई आखिरी इंसाफ और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई ख्वाब और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई कस्तूरी और ये भी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई सितारा और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई 19-20 और ये वाली मूवी सेमी हिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई टैक्सी चोर और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई किस्मत की बाजी और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई पतीता और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। आप लोग इसको पपीता मत समझना। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई हम पांच और ये वाली मूवी हिट रही। वैसे ये वाली मूवी काफी अच्छी थी। इसके बाद इनकी मूवी आई किस्मत और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। 1981 में इनकी मूवी आई घमंडी और ये वाली एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई मैं और मेरा हाथी और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई जीने की आरजू और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई हमसे बढ़कर कौन और ये वाली मूवी सेमी हिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई धुआं और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई लापरवाह और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई वारदात और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई साहस और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई बेशक और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। 1982 में मिथुन जी की मूवी आई आमने सामने और ये वाली मूवी हिट रही। 1982 में इनकी मूवी आई उस्ताजी उस्ताद से और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई सुकून और ये वाली मूवी सेमी हिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई अशांति और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई तोरे और ये वाली मूवी हिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई हीरो का चोर और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई आदत से मजबूर और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई सुन सजना और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई तकदीर का बादशाह और ये वाली मूवी हिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई स्वामी दादा और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई डिस्को डांसर और भाई साहब ये वाली मूवी ब्लॉकबस्टर रही। दोस्तों ये मिथुन जी की एक ऐसी मूवी थी जिसको पूरे भारत में ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में पसंद किया गया था।
अगर आपने इनकी इस मूवी को देखा है तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए। 1983 में मिथुन जी की मूवी आई तकदीर और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई कौन कैसे और ये भी एवरेज रही। इसी साल इनकी मूवी आई लाल चुनरिया और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई वो जो हसीना और ये वाली मूवी हिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई कर्राठे और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई फरेब और ये वाली फ्लॉप रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई हमसे है जवाना और ये वाली मूवी हिट रही। वैसे ये वाली मूवी काफी अच्छी मूवी थी। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई मुझे इंसाफ चाहिए और ये वाली मूवी हिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई पसंद अपनी अपनी और ये भी हिट रही। 1984 में मिथुन जी की मूवी आई वांटेड और ये वाली मूवी हिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई बॉक्सर और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई सरारा और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई तेरी बाहों में और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई हंसते खेलते और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई घर एक मंदिर और ये वाली मूवी सुपरहिट रही। दोस्तों ये वाली मूवी काफी अच्छी मूवी थी, अगर आपने इसको देखा है तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई तरकीब और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई बाजी और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई रक्षाबंधन और ये भी एवरेज रही। वैसे ये वाली फिल्म भी काफी अच्छी थी। इसके बाद इनकी मूवी आई जाग उठा इंसान और ये वाली मूवी हिट रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई जिगर और ये वाली मूवी सुपरहिट रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई कसम पैदा करने वाले की और ये वाली मूवी हिट रही। 1985 में मिथुन जी की मूवी आई प्यार झुकता नहीं और ये वाली मूवी सुपरहिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई आंधी तूफान और ये वाली मूवी हिट रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई चार मराठी और ये वाली मूवी हिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई करम युद्ध और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई यादों की कसम और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई गुलामी और ये वाली मूवी सुपरहिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई प्यारी बहना और ये वाली मूवी सुपरहिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई बेपनाह और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी I are पार और ये भी एवरेज रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई माँ कसम और ये वाली मूवी हिट रही। वैसे ये वाली मूवी काफी अच्छी मूवी थी। इसके बाद इनकी मूवी आई करिश्मा कुदरत का और ये वाली मूवी हिट रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई बदला और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। 1986 में मिथुन जी की मूवी आई दिलवाला और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई जाल और ये वाली मूवी सुपरहिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई स्वर्ग से सुंदर और ये वाली मूवी सेमी हिट रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई बात बन जाए और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई अम्मा और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई करमदाता और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई किस्मत वाला और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई मुद्दत और ये वाली मूवी हिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई नसीहत और ये वाली मूवी एवरेज रही।
इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई प्यार के दो पल और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई सीसा और ये वाली फ्लॉप रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई एक और सिकंदर और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई जिंदगानी और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई ऐसा प्यार कहाँ और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई मैं बलवान और ये वाली मूवी हिट रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई अविनाश और ये वाली मूवी हिट रही। 1987 में मिथुन जी की मूवी आई दीवाना तेरे नाम का और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई मेरा यार मेरा दुश्मन और ये वाली मूवी डिजास्टर रही। इसके बाद इनकी मूवी आई डांस डांस और ये वाली मूवी सुपरहिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई परिवार और ये वाली मूवी हिट रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई हवालात और ये वाली मूवी हिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई हिरासत और ये वाली मूवी हिट रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई वतन के रखवाले और ये वाली मूवी सुपरहिट रही। वैसे दोस्तों ये वाली मूवी भी काफी अच्छी मूवी थी। अगर आपने ये मूवी देखी है तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए। इसके बाद इनकी मूवी आई परम धर्म और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। दोस्तों मिथुन जी की फिल्मों की लिस्ट काफी ज्यादा लंबी है, हो सकता है ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाए। मेरी कोशिश हमेशा यही रहती है कि आपको एक ही वीडियो में सारी जानकारी मिल जाए, तो बस आप लोग इस वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा। साथ ही साथ आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। साथ ही साथ आप लोग चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। 1988 में मिथुन जी की मूवी आई प्यार का मंदिर और ये वाली मूवी सुपरहिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई चरणों की सौगंध और ये वाली मूवी हिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई सागर संग्राम और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई रुखसत और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई कमांडो और ये वाली मूवी हिट रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई वक्त की आवाज और ये वाली मूवी सुपरहिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई साजिश और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई जीते हैं शान से और ये वाली मूवी हिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई मर मिटेंगे और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई अग्नि और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई गंगा जमुना सरस्वती और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। हालांकि दोस्तों ये मूवी काफी अच्छी थी। 1989 में मिथुन जी की मूवी आई गलियों का बादशाह और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई मेरी जबान और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई मिल गई मंजिल मुझे और ये वाली मूवी डिजास्टर रही। इसके बाद इनकी मूवी आई 20 साल बाद और ये वाली एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई गुरु और ये वाली मूवी सुपरहिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई आखिरी बदला और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई हम इंतजार करेंगे और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई इलाका और ये वाली मूवी हिट रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई प्रेम प्रतिज्ञा और ये वाली मूवी सुपरहिट रही। वैसे ये वाली मूवी भी काफी अच्छी मूवी थी। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई गरीबों का दाता और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई मुजरिम और ये वाली मूवी सुपरहिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई दाता और ये भी सुपरहिट रही।
वैसे ये वाली मूवी भी काफी अच्छी थी। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई आखिरी गुलाम और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई हिसाब खून का और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई दोस्त और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई दाना पानी और ये भी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई लड़ाई और ये वाली मूवी सुपरहिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई भ्रष्टाचार और ये वाली मूवी एवरेज रही। 1990 में मिथुन जी की मूवी आई प्यार के नाम कुर्बान और ये वाली मूवी सुपरहिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई अग्निपथ और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई शानदार और ये भी फ्लॉप रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई प्यार का कर्ज और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई पति पत्नी और तवायफ और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। वैसे दोस्तों तवायफ किसको कहते हैं जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए। इसके बाद इनकी मूवी आई हमसे ना टकराना और ये वाली मूवी हिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई गुनाहों का देवता और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई दुश्मन और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई पाप की कमाई और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई रोटी की कीमत और ये वाली मूवी हिट रही। दोस्तों ये वाली मूवी काफी अच्छी मूवी थी। अगर आपने इसको देखा है तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए। 1991 में मिथुन जी की मूवी आई नंबरी आदमी और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई प्यार का देवता और ये वाली मूवी सेमी हिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई शिकारी और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई प्यार हुआ चोरी चोरी और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई प्रतिज्ञाबाद और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई त्रिनेत्र और ये वाली मूवी हिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई स्वर्ग यहाँ नर्क यहाँ और ये वाली मूवी एवरेज रही। 1992 में मिथुन जी की मूवी आई साजना साथ निभाना और ये वाली मूवी सेमी हिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई झूठी शान और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई राजू दादा और ये वाली मूवी डिजास्टर रही। इसके बाद इनकी मूवी आई घर जमाई और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई दिल आसना है और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई पीताम्बर और ये वाली मूवी हिट रही। 1993 में इनकी मूवी आई योगेंद्र और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई फूल और अंगार और ये वाली मूवी हिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई कृष्ण अवतार और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई मेहरबान और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई परदेसी और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई आदमी और ये वाली मूवी हिट रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई दलाल और ये वाली मूवी सुपरहिट रही। दोस्तों मैंने आपको पहले से ही बता दिया है कि मिथुन जी की फिल्मों की लिस्ट काफी ज्यादा लंबी है। अगर आप लोग ये पूरा वीडियो देखते हैं तो आपको एक ही वीडियो में सारी जानकारी मिल जाएगी। इसके बाद इनकी मूवी आई जीवन की शतरंज और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई शतरंज और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई तड़ीपार और ये भी एवरेज रही। 1994 में इनकी मूवी आई परमात्मा और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई क्रांति क्षेत्र और ये भी एवरेज रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई चीता और ये वाली मूवी सुपरहिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई जनता की अदालत और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई नाराज और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई तीसरा कौन और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई रखवाले और ये वाली मूवी डिजास्टर रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई यार गद्दार और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। 1995 में इनकी मूवी आई रावण राज और ये वाली मूवी हिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई जख्मी सिपाही और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई निशाना और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई जल्लाद और ये वाली मूवी सेमी हिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई अहंकार और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई अब इंसाफ होगा और ये वाली मूवी डिजास्टर रही। इसके बाद इनकी मूवी आई गुनेगार और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई the don और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। हालांकि ये वाली मूवी मुझे काफी अच्छी लगी थी। इसके बाद इनकी मूवी आई दिया और तूफान और ये वाली मूवी एवरेज रही। 1996 में इनकी मूवी आई निर्भय और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई मुकद्दर और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई जुर्माना और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई भीमा और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई दानवीर और ये भी फ्लॉप रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई अपने दम पर और ये भी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई अंगारा और ये भी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई जंग और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई रंगबाज और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। 1997 में इनकी मूवी आई शपथ और ये वाली मूवी सेमी हिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई जोड़ीदार और ये भी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई लोहा और ये वाली मूवी हिट रही। वैसे दोस्तों ये वाली मूवी काफी अच्छी मूवी थी। इसके बाद इनकी मूवी आई कालिया और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई गुड़िया और ये भी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई दादागिरी और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई सूरज और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई जीवन युद्ध और ये भी फ्लॉप रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई क्रांतिकारी और ये वाली मूवी एवरेज रही। 1998 में मिथुन जी की मूवी आई शेरे हिंदुस्तान और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई साजिश और ये भी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई चांडाल और ये वाली मूवी हिट रही। दोस्तों ये वाली मूवी काफी अच्छी मूवी थी। इसके बाद इनकी मूवी आई हत्यारा और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई उस्तादों के उस्ताद और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई हिटलर और ये भी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई देवता और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई मर्द और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई दो नंबरी और ये भी फ्लॉप रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई यमराज और ये भी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई हिम्मत वाला और ये वाली मूवी डिजास्टर रही। इसके बाद इनकी मूवी आई गुंडा और ये भी एवरेज रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई माफिया राज और ये भी डिजास्टर रही। 1999 में इनकी मूवी आई हीरा लाल पन्ना लाल और ये भी डिजास्टर रही। इसके बाद इनकी मूवी आई सिकंदर सड़क का और ये भी डिजास्टर रही। इसके बाद इनकी मूवी आई कहानी किस्मत की और ये भी डिजास्टर रही। इसके बाद इनकी मूवी आई गंगा की कसम और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई सन्यासी मेरा नाम और ये वाली मूवी डिजास्टर रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई बेनाम और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई आया तूफान और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई आग ही आग और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई सेरा और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई फूल और आग और ये भी डिजास्टर रही। इसके बाद इनकी मूवी आई तबाही और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई माँ कसम और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई सौतेला और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। साल 2000 में इनकी मूवी आई सुल्तान और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई ज्वालामुखी और ये भी फ्लॉप रही। हालांकि ये वाली मूवी काफी अच्छी थी। इसके बाद इनकी मूवी आई बिल्ला नंबर 786 और ये भी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई आज का रावण और ये वाली मूवी डिजास्टर रही। इसके बाद इनकी मूवी आई कुर्बानियां और ये भी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई काली टोपी लाल रुमाल और ये वाली मूवी डिजास्टर रही। हालांकि दोस्तों ये वाली मूवी मुझे काफी अच्छी लगती है। अगर आपने इसको देखा है तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए। इसके बाद इनकी मूवी आई सबसे बड़ा बेईमान और ये भी डिजास्टर रही। इसके बाद इनकी मूवी आई जस्टिन चौधराइन और ये वाली मूवी डिजास्टर रही। इसके बाद इनकी मूवी आई दादा और ये भी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई अग्निपुत्र और ये वाली मूवी डिजास्टर रही। 2001 में इनकी मूवी आई भैरव और ये भी डिजास्टर रही। इसके बाद इनकी मूवी आई खतरों के खिलाड़ी और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई जहरीला और ये वाली मूवी डिजास्टर रही। इसके बाद इनकी मूवी आई बंगाल टाइगर और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई मेरी प्यारी बहनिया बनेगी दुल्हनिया और ये वाली मूवी डिजास्टर रही। हालांकि दोस्तों ये वाली मूवी भी काफी अच्छी मूवी थी। इसके बाद इनकी मूवी आई बगावत की जंग और ये भी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई अर्जुन देवा और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई मेरी अदालत और ये भी फ्लॉप रही। 2002 में मिथुन जी की मूवी आई मार्शल और ये वाली मूवी डिजास्टर रही। इसके बाद इनकी मूवी आई मवाली नंबर 1 और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई मेरी प्रतिज्ञा और ये भी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई हिंदुस्तानी सिपाही और ये भी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई कैदी और ये भी डिजास्टर रही। इसके बाद इनकी मूवी आई सबसे बढ़कर हम और ये भी डिजास्टर रही। इसके बाद मिथुन जी की मूवी आई गौतम गोविंदा और ये भी डिजास्टर रही। 2003 में इनकी मूवी आई चालबाज और ये भी डिजास्टर रही। इसके बाद इनकी मूवी आई ऐलान और ये भी डिजास्टर रही। 2005 में इनकी मूवी आई कत्लेआम और ये भी डिजास्टर रही।
2006 में इनकी मूवी आई चिंगारी और ये भी डिजास्टर रही। इसके बाद इनकी मूवी आई इंसाफ की जंग और ये भी डिजास्टर रही। इसके बाद इनकी मूवी आई दिल दिया है और ये वाली मूवी एवरेज रही। इसके बाद इनकी मूवी आई सुनजरा और ये भी डिजास्टर रही। 2009 में इनकी मूवी आई चांदनी चौक टू चाइना और ये भी डिजास्टर रही। इसके बाद इनकी मूवी आई जोर लगा के हैया और ये भी डिजास्टर रही। इसके बाद इनकी मूवी आई लक और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई चल चलें और ये भी डिजास्टर रही। इसके बाद इनकी मूवी आई बाबर और ये भी फ्लॉप रही। 2010 में इनकी मूवी आई वीर और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद इनकी मूवी आई गोलमाल 3 और ये वाली मूवी ब्लॉकबस्टर रही। 2012 में इनकी मूवी आई जिंदगी तेरे नाम और ये वाली मूवी डिजास्टर रही। इसके बाद इनकी मूवी आई हाउसफुल 2 और ये वाली मूवी सुपरहिट रही। इसके बाद इनकी मूवी आई खिलाड़ी 786 और ये वाली मूवी एवरेज रही। 2013 में इनकी मूवी आई बॉस और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। 2014 में इनकी मूवी आई किक और ये वाली मूवी ब्लॉकबस्टर रही। इसके बाद इनकी मूवी आई इंटरटेनमेंट और ये वाली मूवी फ्लॉप रही। 2023 में मिथुन जी की मूवी आई the Kashmir files और भाई साहब ये वाली मूवी ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई है। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Mithun Chakraborty जी ने अपने कैरियर में कई सारी लैंग्वेज में काफी सारी फिल्में की हुई हैं। आज की इस वीडियो में हमने सिर्फ आपको इनकी बॉलीवुड की फिल्मों के बारे में बताया है। तो दोस्तों यह था Mithun Chakraborty का फिल्मी सफर। आपने इनकी कौन सी फिल्म देखी है जल्दी से कमेंट बॉक्स बताइए। इसके अलावा आपको अगली वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए, किसके ऊपर चाहिए, ये भी जल्दी से हमको कमेंट बॉक्स बताइए। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद and thanks for watching this video. मिलते।